आयए दोस्तों आज एक नया topic पढ़ते हैं आपने देखा था production function हमने को सिखाया था उसी का ये topic है iso product curve क्या होता Iso product curve जीसे की isocond curve भी कहा जाता है ठेक है तो isocond curve क्या होता आई ומot curve represent all possible combination of two factor that will give the same total product संने समझ आया है presenting पहले तो आप इस definition को not down कीजिए मैं आपको समझाता हूँ कि आपको दो आपने दो factor की demand की देखिए अगर आप production कर रहे हो तो आपको lever और capital की चाहिए दो demand की आपने lever मांगा पांच capital मांगा 10 ठेक है कोई डिकत नहीं है तो आपने बोला क्या मुझे है आपको भी बोला गया क्या आपको पांच नहीं आपको 10 देंगे हैं आपको हम 10 lever देंगा आप तो पुरा खुस हो गए you become very happy क्योंकि आपको 5 level मिल रहा था आप 10 मिलेगा तो आप बहुत खुस हो गए लेकिन बोला आपको capital 10 मिल रहा था अब capital मिलेगा 6 तो आपकी जो खुसी थी वो फिर से same level आ गई मतलब आप यहां पर थे बहले आपको 10 level मिल रहा है तो आप एकदम खुस हो कर यहां पहुँ प्रोड़क होगा तो उसी पर कर से फिर 15 मिला तो बोला चार मिलेगा तो सीम ही है भाई कोई बड़ा अंतर ने अगर 15 मिलता और यह 10 ही रहता तो नहां खुसी होती है में capital तो 10 है और level बढ़ रहा है या capital भी बढ़ रहा है बस same level of satisfaction मिल आई हो आप वो concept क्लियर होगा होगा कि अब लोग comment करके बताएं कि आपको कैसा लगए एक आपका concept कि लिए हो रहा है किने आप लोग comment करे करके बताएं प्लीज देखिए आईसो कॉंड कर्व कैसा दिखता है आईसो कॉंड कर्व या आईसो प्रोडक कर्व यह देखिए नीचे की ओर डाउनवाद स्लोपिंग हो रहा है और डाउनवाद हो रहा है तो सरी यह निगेटिव है और यह कौन सा लग रहा है आपको कॉन वेक्स है यह कौन वेक्स है ठीक है ना कॉन वेक्स और कान गी आपको अनसरी अगर यह इस साइड मुड़ा होता तो कोंके होता बत इस साइड है तो कौन वेक्स है आदि इसके क्रेक्टरिस्टिक्स देख लीजे इस स् लोप आइसो कॉन के कर्व ही निใेडिव utimana है यह जो है पैरलल नहीं होते हैं ठेक कभी यह पैरलल नहीं होते हैं यह कर्व के टाइप के होते हैं इक्वल प्रोड़क कर्व नेवर कट अगर दो प्रोड़क कर्व जो है वह कभी एक दूसरे को नहीं काटेंगे iso一個 around convex to origin हमने बता दे आपको को subscribe होते हैं isocond do not touch either axis किसी भी axis को यह touch नहें करते हैं धेखिए ये एक्जमपल आप देखिए किसी भी यह on is touch हो रहा है इस दोनों को touch कर रहा है नहीं न तो यह यहां property में लिखा हुआ है सी characteristics this is the logical onwards कि तरह है इस साइड है ऐसे ओवल की तरह है तो एकको प्रोड़क्ट कर लाइंग तु राइट रिपर्जेंट ए लार्ज आउट्पूट सर यह क्या हुआ मतलब यह देखिए आपको दो आइसो कॉन कर्ब दिख रहे होंगे तो सर यह उपर वाला जो दिखाड़ा है मतलब ज्यादा प्रोड़क्शन है यह लार्ज आउट्पूट दिखा रहा है यह हमें लार्ज आउट्पूट देगा न तो हम इसमें जाएंगे यह लो आउट्पूट दिखाड़ा है यह आईसो कॉन वन आईसो कॉन टू यह लार्ज यह लार्ज दिखाड़ा आउट्पूट यह लार्ज प्रोड़क्शन हो रहा है तो यह उपर है और इसमें कम प्रोड़क्शन है समझ मैं आप लोको तो आप यह नॉट डाउन कीजि सेवन पॉइंट नोट डाउन कीजिए ये करक्रिस्टिक्स आइसो कॉन थैंक यू वरी मच